शिल्पा शेट्टी और राज कुंद्रा पर ईडी ने बहुत बड़ा एक्शन ले लिया है। ईडी ने शिल्पा और राज की सत्तानवे करोड़ रुपए की संपत्ति को जब्त कर लिया है। इस संपत्ति में उनका जुहू वाला घर है जो शिल्पा के नाम पर है। ईडी ने prevention of money laundering act के तहत ये कार्रवाई की है। जब्त की गई संपत्तियों में शिल्पा का जुहू वाला फ्लैट, पुणे वाला बंगला और राज कुंद्रा के नाम से कई इक्विटी शेयर भी शामिल हैं। ईडी ने महाराष्ट्र पुलिस और दिल्ली पुलिस की ओर से दर्ज की गई एफआईआर के आधार पर जांच शुरू की थी। इन एफआईआर्स में कहा गया कि इन लोगों ने लगभग छियासठ सौ करोड़ रुपए के बिटकॉइन 2017 में झूठे वादों के आधार पर निवेशकों से हासिल किए थे। इस दौरान लोगों को 10 फीसदी के रिटर्न का वादा किया गया था। ये एक तरह की पोंजी स्कीम थी। निवेशकों के साथ भारी धोखाधड़ी की गई। ईडी की जांच में खुलासा हुआ कि राज कुंद्रा को इस घोटाले के मास्टरमाइंड अमित भारद्वाज से दो सौ पिचासी बिटकॉइन मिले थे। ये बिटकॉइन यूक्रेन में माइनिंग के निवेश के लिए मिले थे, लेकिन राज कुंद्रा ने इन बिटकॉइन की कभी माइनिंग ही नहीं की। ये बिटकॉइन आज भी कुंद्रा के पास ही हैं, जिनकी वैल्यू इस समय 150 करोड़ रुपए से ज्यादा है। शिल्पा और राज कुंद्रा के खिलाफ ये बहुत बड़ी कार्रवाई हुई है। इस कार्रवाई से शिल्पा बुरी तरह टूट गई हैं। 2021 में पोर्नोग्राफी मामले में भी राज कुंद्रा का नाम सामने आया था। इस मामले में उनकी गिरफ्तारी भी हुई थी। उन्हें 19 जुलाई 2021 को गिरफ्तार कर लिया गया था। उन पर आरोप था कि वो एडल्ट फिल्में बनाते हैं और उन्हें हॉटशॉट नाम के ऐप के जरिए डिस्ट्रीब्यूट करते हैं। राज कुंद्रा तिरसठ दिनों तक जेल में रहते, लेकिन बाद में उन्हें जमानत मिल गई। ये मामला अभी भी चल रहा है, लेकिन अब राज कुंद्रा और शिल्पा पर नए मामले में कार्रवाई हो गई है। ब्यूरो रिपोर्ट, Bollywood pe charcha.